नमस्कार, मैं अमृता पांडे, आप देख रहे हैं The Bihar Top. आइए जान लेते हैं बिहार में आज मौसम का मिजाज कैसा होगा, साथ ही ठंड की स्थिति क्या होगी, किन किन जिलों में तापमान कैसा होगा। इसके साथ साथ कोहरे के लिए यलो अलर्ट मौसम विभाग के द्वारा जारी किया गया है। तो आइए जानते हैं किन किन इलाकों में ज़्यादा कोहरा छाए रहने वाला है। इसके साथ साथ आपको बता दें कि मौसम विभाग ने वाहनों को लेकर सबसे ज़्यादा अलर्ट जारी किया है। बिहार में मौसम ने पूरी तरह करवट ले लिया है। ठंड के तेवर सख्त हुए हैं। शुक्रवार को हुई बारिश से ठंड का कहर अब लोगों पे बरसने लगा है। लोगों को कपकपाती ठंड से मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है। ठंड में लोग घर में दुबके हुए नजर आ रहे हैं। सूरज भगवान कहीं से भी कल देखने को नहीं मिले हैं। आपको बता दें कि शाम को हल्की बारिश हुई। बारिश के बाद कड़ाके की ठंड पड़नी शुरू हो गई। मौसम वैज्ञानिक अनूप कुमार चौबे ने बताया कि बिहार के 23 जिलों में 7 जनवरी तक घने कोहरे छाए रहने के लिए मौसम विभाग ने यलो अलर्ट जारी किया है। 6 जनवरी तक आसमान में बादल छाए रहेंगे। पटना सहित 14 शहरों में हल्की बारिश होगी। कुछ स्थानों पर मेघ गरज और वज्रपात की भी संभावना जताई गई है। मौसम के पूर्वानुमान के अनुसार अगले पाँच दिन 6, 7, 8, 9 और 10 जनवरी को अधिकतम तापमान 18 डिग्री, 16 डिग्री, 21 डिग्री, 21.5 डिग्री और 23 डिग्री सेल्सियस रहने की संभावना है। वहीं न्यूनतम तापमान की बात करें तो 11.5 डिग्री, 9.5, 10.10.5 और 10 डिग्री सेल्सियस रहने की संभावना है। मौसम विभाग के अनुसार वेस्टर्न डिस्टर्बेंस की वजह से 6 जनवरी तक हल्की बारिश हो सकती है। 6 से 7 जनवरी के लिए मौसम विभाग ने कोहरे के लिए यलो अलर्ट जारी किया है। मौसम वैज्ञानिक अनूप कुमार चौबे ने बताया कि अगले दो दिनों तक पटना, मुजफ्फरपुर, पश्चिम चंपारण, सिवान, सारण, पूर्वी चंपारण, गोपालगंज, बक्सर, भोजपुर, रोहतास, भभुआ, औरंगाबाद, जहानाबाद और अरवल में बारिश की संभावना है। ऐसे में लोगों को सतर्क रहने की जरूरत है। उन्होंने बताया कि अगले दो दिनों तक आसमान में बादल छाए रहने की संभावना है। इस दौरान बूंदाबूंदी के आसार हैं। मौसम विभाग के अनुसार अगले दो दिनों में उत्तर बिहार के सभी जिलों में सामान्य ठंड रहेगी। इसके साथ साथ आपको बता दें कि रात में ठंड की बढ़ोतरी दर्ज की गई है। इसके अलावा पछुआ हवा बनी रहेगी। रिकॉर्ड के अनुसार पिछले वर्ष 4 जनवरी को अधिक ठंड पड़ी थी। तो आपको बता दें कि बिहार में मौसम तेजी से परिवर्तित हो रहा है। ठंड का कहर अब जारी है। जनवरी का महीना है और इसमें लोगों को ठंड का काफी एहसास हो रहा है। वहीं घर से बाहर निकलने वालों की बात करें तो विजिबिलिटी इतनी कम है कि लोग सड़क पे काफी कम दूर तक देख पा रहे हैं। इसके वजह से लोगों को कहीं आने जाने में भी काफी परेशानी हो रही है। इसके साथ साथ आपको बता दें कि मौसम विभाग ने अब जिले में यलो अलर्ट जारी कर दिया है, यानी कि 6 जनवरी से लेकर 10 जनवरी तक बिहार के मौसम में लगातार परिवर्तन होगा और सभी जिलों में घना कोहरा देखने को मिलेगा। तो फिलहाल इस रिपोर्ट में इतना ही। तमाम ऐसे अपडेट्स के लिए The Bihar Top को फॉलो करें। अगर हमारे वीडियो को यूट्यूब चैनल पे देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर फेसबुक पेज पे देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करें। धन्यवाद।